Hello everyone, welcome to exam study. SSC का stenographer का एग्ज़ाम 24 तारीख से स्टार्ट था, लेकिन एसएससी ने इसको पहले ही कंडक्ट कराने की डेट इशू कर दी है। तो इसलिए एसएससी ने अभी से इसके stenographer SSC stenographer 2019 के admit card का स्टेटस आउट कर दिया गया है। तो आप सभी लोग अपने स्टेटस जाके चेक कर सकते हैं कि आपका एग्ज़ाम किस डेट में और कहाँ पे सेंटर गया है। तो चलिए देखते हैं कि जो नोटिस आया है उससे रिलेटेड नोटिस दिखा देते हैं आप लोग को कि ये एसएससी का नोटिस आया, इंपॉर्टेंट नोटिस। पहली बार ऐसा और जहाँ तक हो ही रहा है कि एसएससी टाइम से पहले अपना एग्ज़ाम करा रही है। The candidate of stenographer grade C and grade D examination held hereby. ये देख सकते हैं कि पहले जो एग्ज़ाम था वो ट्वेंटी फोर ट्वेल्व से थर्टीन ट्वेल्व तक जा रहा था, लेकिन जब अब जो एग्ज़ाम है वो बाईस बारह से चौबीस बारह तक हो रहा है। दो दिन में एग्ज़ाम कंडक्ट, तीन दिन में एग्ज़ाम कंडक्ट करा लेंगे लोग। पता नहीं जो भी सिस्टम हो या कि कोरोना में जो भी इनको छूट वूट मिल गई हो कि सेंटर में इतने ज़्यादा लोग जा सकते हैं एग्ज़ाम देने, नया इशू जो भी हुआ हो। तो जो नई डेट है वो बाईस से लेकर चौदह के बीच में है कि बाईस से लेकर चौदह के बीच में आप लोग के एग्ज़ाम होने हैं। तो ऑफिशियल पे भी आप लोग को दिखा सकते हैं कि कैसे admit card आप लोग को अपना स्टेटस चेक करना है। तो हम लोग यहाँ पे आ गए हैं एसएससी के ऑफिशियल वेबसाइट पे। तो ये देख सकते हैं कि ये दिया गया status download admit card for stenographer grade C and grade D examination 2019 to be held from 22/12 and 22 24/12। तो जैसे इसमें क्लिक करेंगे तो ये शो होने लगेगा। लिखा है कि अभ्यर्थी अपने लिए विशेष निर्देशन कृपया विशेष ध्यान दें कि वही जो बताया गया कि मूल आईडी ले जानी होती है और जो जन्म तिथि रिलेटेड हो, यदि फूल मूल फोटो प्रमाण पत्र में जन्मतिथि नहीं दी गई है तो अपना जो ऐसी आईडी ले जाए जिसमें ओरिजिनल डेट ऑफ बर्थ दी गई हो आपकी। यदि प्रेस प्रमाण पत्र जन्मतिथि के प्रमाण रूप में लाए गए मूल फोटो पहचान पत्र में उल्लिखित जन्मतिथि मेल नहीं खाती तो आपको परीक्षा में बैठने नहीं दिया जाएगा। तो आगे चल के स्टेटस चेक करते हैं। यहाँ पे क्लिक here करेंगे, जैसे क्लिक here करेंगे तो यहाँ पे नया विंडो ओपन हो जाएगा। अलग अलग रीजन के लिए अलग अलग वेबसाइट शो करने लगेगा। तो लिखा है click proceed if you exam centre UP and Bihar, मतलब जो सेंट्रल रीजन है एसएससी का, वहाँ का ही आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ का डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पे जाके यहाँ पे तीन टाइप के मैटर दिए रहते हैं कि आपके पास रजिस्ट्रेशन आईडी है तो उससे भर सकते हैं, रोल नंबर है तो उससे भर सकते हैं, या फिर नेम के फर्स्ट फोर लेटर और फादर के फर्स्ट फोर लेटर यहाँ से डाउनलोड करके आप अपना स्टेटस चेक कर सकते हैं। तो इससे आपको अपनी डेट, एग्ज़ाम डेट और सेंटर पता चल जाएगा कहाँ पे है। तो इसी के लिए आप लोग अपनी एग्ज़ाम के लिए प्रिपेयर कर लीजिए और हमारे साथ फीडबैक के लिए जुड़े रहिए। धन्यवाद।